नमस्कार प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को इस होली के पावन पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपके आने वाले जो दिन है वो होली की तरह बिल्कुल ही सुगम रहे। और होली है जो एक दोस्तों पवित्रता का त्योहार है और मन की शुद्धि हम लोग इस दिन कर सकते हैं। तो इसी उम्मीद के साथ में दोस्तों आज अपन शुरू करने वाले हैं patwar का एक प्यारा सा टॉपिक। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, लॉजिकल अरेंजमेंट्स ऑफ वर्ड्स, यानी कि शब्दों का सार्थक क्रम, शब्दों शब्दों का जो तार्किक क्रम है उस क्रम में हमें लगाना है। तो शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले सभी मेरे प्यारे दोस्तों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। तो टॉपिक का नाम है logical logical arrange arrangement arrangement of words, arrangement of words, यानी कि शब्दों का सार्थक क्रम हमें ढूंढना है। शब्दों का सार्थक क्रम क्या होगा उसके बारे में हमें सार्थक क्रम के बारे में चर्चा करनी है। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। अब यहां से क्वेश्चन ये उठता है कि दोस्तों शब्दों का सार्थक क्रम किस आधार पर करें, तो उसके लिए जो अपने निजी जीवन में हम शुरू से ही जो कार्य करते आए हैं उसी कार्य को अंजाम देना है। जैसे मैं कहूँ आपको अगर थोड़ा सा हिंदी का नॉलेज है तो आप आसानी से इस क्रम को जमा सकते हैं। देखिए, कोई भी विषय वस्तु या कोई भी शब्द है उसका या तो कोई नाम होगा वो, या कोई उसका कार्य होगा, या उसकी विशेषता होगी, या फिर वो एक प्रकार की थिंग हो सकती है, वस्तु हो सकती है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दूं, जैसे मैं आपको तीन वर्ड का एग्जाम्पल देता हूं, स्माइल और हंसना और जोर जोर से हंसना। तो इसका क्रम कैसे हो जाएगा कि जैसे अगर व्यक्ति को हंसना है तो वो शुरुआत थोड़ी सी मुस्कुराहट से करेगा, थोड़ा सा मुस्कुराएगा, फिर हंसेगा। <laughs> ये जोर जोर से हंसने का नहीं है, ये सिंपली हंसने का है, और जोर जोर से हंसने का है, हा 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 हा। ये तीनों है जो मतलब एक छोटे क्रम से लेकर के दहाड़ दहाड़ के हंसने का एक प्रकार का क्रम हो गया। और इसे हम अपने सार्थक क्रम में अगर जमाएंगे तो सबसे पहले मुस्कुराहट आएगी व्यक्ति के चेहरे पर, फिर उसके बाद में वो हंसेगा और उससे ज़्यादा ही आनंद आएगा तो वो दहाड़ दहाड़ के भी हंसेगा। तो यानी कि यहाँ पर जो शब्द होंगे, जो शब्द होंगे वो किसी विषय पर आधारित होंगे। जो शब्द होंगे किसी विषय पर आधारित हो सकते हैं। विषय पर आधारित होने का मतलब है कि वो किसी विषय वस्तु का नाम हो सकता है, किसी विषय वस्तु की पहचान हो सकती है, किसी विषय वस्तु के द्वारा किया जाने वाला कार्य हो सकता है, किसी विषय वस्तु की विशेषता हो सकती है, विशेषताएं हो सकती है, और या फिर हम लोग मशीनों के बारे में भी यहाँ पर बात कर सकते हैं। मशीन का भी क्रम हो सकता है, पार्ट्स हो सकते हैं, पार्ट्स यानी कि टुकड़े, टुकड़ों का भी एक क्रम होता है। जैसे मैं एक बात करूं व्यक्ति विशेष की, तो व्यक्ति विशेष का एक बचपन से लेके बुढ़ापे तक का क्रम भी हो सकता है, बचपन से लेके बुढ़ापा। अब यहाँ पर ये बचपन से लेके बुढ़ापा मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि वो ना तो नाम में आता है, ना पहचान में आता है, ना वो कार्य में आता है। तो इन सब आदि बातों से एक आपके दिमाग में ये चीजें क्रिएट हो जाएगी कि किस प्रकार के तो हमें शब्द मिलेंगे और उन्हें हमें किस प्रकार से अरेंज करना है। तो आइए मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैसे जैसे अपने बहुत ज्यादा मात्रा में क्वेश्चन क्लियर होते जाएंगे, स्वतः ही हमें ये टॉपिक है जो अपने आप में समझ में आता रहेगा। तो इसके अंदर दोस्तों जो क्रम हमें लगाना है, जो क्रम के बारे में बात करते हैं थोड़ा सा, कि जो क्रम हम लगाएंगे, जो सार्थक क्रम लगाएंगे, ये क्रम हमेशा ही दो प्रकार के ही होते हैं। क्रम हमेशा से ही दो प्रकार के होते हैं, जैसा कि या तो हम बोल सकते हैं आरोही क्रम, या तो हम बोल सकते हैं आरोही क्रम, जिसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, बढ़ता क्रम, जिसे हम क्या बोलते हैं, बढ़ता क्रम बोलते हैं। और या फिर हम बोल सकते हैं अवरोही क्रम, या फिर हम क्या बोल सकते हैं, अवरोही क्रम। तो अवरोही क्रम को हम बोलेंगे दोस्तों घटता क्रम, घटता क्रम। ये दो ही क्रम होते हैं, या तो शुरुआत से, या तो स्टार्ट से एंड, या तो स्टार्ट से एंड, या एंड से हम क्या कर सकते हैं स्टार्ट, यानी कि एंड से स्टार्ट तो होता नहीं है, लेकिन एंड से स्टार्ट के बारे में भी हम लोग समझ सकते हैं बातों को। तो आइए मेरे प्यारे दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन के अंदर जैसा कि क्वेश्चन में लिखा हुआ मेंशन होगा, अब हम लोग पूरी की पूरी जो भी बातें हैं वो क्वेश्चनों पर आधारित ही करने वाले हैं। आपके सामने यहाँ पर छह वर्ड दे दिए, छह शब्द दे दिए और निम्नलिखित प्रश्नों में शब्दों को सार्थक अनुक्रम में दर्शाइए। ये आगे इस टाइप के 40 के आसपास क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। तो 40 क्वेश्चन के अंदर आपको शब्द दिए जाएंगे, उन शब्दों के क्रम के बारे में आपको बताना है। और क्रम में दोस्तों यहाँ पर बढ़ता क्रम भी हो सकता है और घटता क्रम भी हो सकता है, वो हमें राय कौन देगा, ऑप्शन देंगे। सबसे पहला वर्ड है धागा। अब धागा कहां से आया? दूसरा है कपास, तीसरा है मिट्टी, चौथा है कपड़ा और पांचवा है चीथड़ा और छठवां है पौधा। तो यानी कि यहां पर धागा, कपास, मिट्टी, कपड़ा, चीथड़ा और पौधा, ये वर्ड हमें मिलते ही हमारे दिमाग में एक स्ट्रक्चर बना। वो स्ट्रक्चर ये बना कि व्यक्ति है जो कपड़े के बारे में बात कर रहा है, ये कपड़ा बना कैसे है, इसका क्रम कैसे हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसी भी किसी भी उपजाऊ या किसी भी उपज वाली विषय वस्तु के बारे में, तो शुरुआत उसकी कहां से होती है, मिट्टी से।
हम लोग भी अपना बचपन है, हमने अपना बचपन जो है मिट्टी से शुरू किया था। तो सबसे पहले ऑप्शन में अगर मैं किसको लूं, मिट्टी को, तो मुझे 50% काम तो मेरा यहीं पर ही हो गया। 50% मेरा काम यहीं पर ही हो गया। कैसे हो गया कि मेरे सी और डी ऑप्शन है वो मुझे मिट्टी के बारे में नहीं बता रहे हैं, वो मुझे डायरेक्ट कपास के बारे में बता रहे हैं, वो मुझे डायरेक्ट धागे के बारे में बता रहे हैं। अगर मैं शुरुआत में कपास लेता हूं या मैं शुरुआत में धागा लेता हूं तो मैं मिट्टी और पौधे का संयोजन बना ही नहीं पाऊंगा। तो सबसे पहले मैंने ले लिया मिट्टी को, और मिट्टी के अंदर सबसे पहले क्या आएगा, पौधा आएगा। मिट्टी के अंदर डायरेक्ट ही कपास नहीं आएगी, मिट्टी के अंदर डायरेक्ट ही क्या नहीं आएगी, कपास नहीं आएगी, मिट्टी के अंदर डायरेक्ट ही पौधा आएगा। तो हम डायरेक्टली यानी कि अगर 25% और थोड़ा एफर्ट करें तो हम डायरेक्टली 100% उत्तर तक पहुंच पाएंगे। और आप सब लोगों ने शायद इसका उत्तर बिल्कुल करेक्ट निकाला है। होली खेलते हुए शब्दों का सार्थक क्रम पढ़ते हुए लॉजिकल अरेंजमेंट्स ऑफ वर्ड के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। patwar के अंदर ये टॉपिक है और patwar में डेफिनेटली इस टाइप का क्वेश्चन आपसे किया जाएगा और 100% दो नंबर आप इससे पक्के कर सकते हैं। तो होली खेलते हुए शुरू में शुरुआती जो अपना क्वेश्चन है उसका बी ऑप्शन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अब दोस्तों शायद आपके दिमाग में ये पूरी चीजें क्लियर हो चुकी होगी कि हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, इस क्वेश्चन की डिमांड क्या है, हमें किस टाइप से इसको अटेम्प्ट करना है, किस टाइप तक सही सॉल्यूशन तक हमें पहुंचना है, आदि बातों से मेरे हिसाब से आप अवगत हो चुके होंगे। यहां पर हर प्रश्न को करते वक्त मैं आपको उसकी बारीकियों के बारे में, उसके टाइप्स के बारे में भी अवगत करवाने वाला हूं। तो देखिए दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है सेम एज इट इज, निर्देश पढ़ना बहुत ही आवश्यक है। अध्ययन है, पुस्तकें हैं, परीक्षा है, छात्र है और परिणाम है। यानी कि यहां पर कुछ विषय वस्तु भी है, कुछ थिंग्स भी है, कुछ कार्य भी है, उन सबको मिलाकर के एक क्रम अगर बनाया जाए तो वो किस टाइप का बनेगा। देखिए सबसे पहले अध्ययन और पुस्तक का, का क्या समानता हो सकती है, क्या मेल हो सकता है। पुस्तक के द्वारा अध्ययन किया जाता है, परीक्षा अध्ययन के बाद में परीक्षा दी जाती है। तो सबसे पहले ये कार्य करता कौन है, ये कार्य छात्र के द्वारा किए जाते हैं। ये कार्य किसके द्वारा किया जाता है, छात्र के द्वारा। परिणाम भी छात्र का आता है, परीक्षा भी छात्र की होती है, अध्ययन भी छात्र करता है, पुस्तक भी किसकी होती है, छात्र की। तो वजह कौन है इसमें, वजह है छात्र। अगर छात्र नहीं होगा तो परीक्षा भी नहीं होगी, परिणाम भी नहीं होगा, और अध्ययन भी कौन करेगा, और उसके बाद में पुस्तक को भी कौन निहारेगा। तो यहां पर जो पहली प्रथम दृष्टि यानी 50% से 50-50, जो कौन बनेगा करोड़पति शो के बारे में बात करते हैं तो उसमें 50-50 अगर आपको ऑप्शन मिल जाता है तो दिल को सांत्वना भी आ जाती है कि अब मेरा क्वेश्चन है वो हल हो सकता है। मैंने फर्स्ट प्रेफरेंस दी यहां पर 4 नंबर को। अब दूसरा हम इसे ऑप्शन से कैसे हल करेंगे। दोनों जगह ही पुस्तक पढ़ी जा रही है, छात्र के द्वारा पुस्तक छात्र के द्वारा पुस्तक ली जा रही है, छात्र के द्वारा पुस्तक ली जा रही है और छात्र पुस्तक लेकर के सीधी परीक्षा नहीं देगा, छात्र पुस्तक लेकर के अध्ययन करेगा। यानी सबसे पहले चार नंबर आएगा, फिर दो नंबर आएगा, फिर अध्ययन किया जाएगा, फिर वो परीक्षा देगा और जब तक वो परीक्षा नहीं देगा तब तक उसका परिणाम भी नहीं आएगा। तो यानी कि छात्र के द्वारा पुस्तक ली जाएगी, फिर उसका अध्ययन किया जाएगा, फिर परीक्षा दी जाएगी, उसके उपरांत उसका परिणाम आएगा। इसके लिए जो जिम्मेवार उत्तर है वो बी ऑप्शन होगा दोस्तों, बी ऑप्शन जो हमें दो नंबर दिलवाएगा। बहुत ही बढ़िया। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में और चर्चा करते हैं। आपके सामने कुछ स्थिति बना रखी है यहाँ पर, डॉक्टर, इलाज, औषधि, रोग, निदान। तो यहाँ पर औषधि की कब आवश्यकता पड़ती है? जब रोग होता है। निदान कब होता है? जब आप औषधि लेते हैं। और ये सब, इन सबसे मिलता जुलता चेहरा कौन है? डॉक्टर साहब है। तो जब तक रोग नहीं होगा तब तक हम डॉक्टर साहब के पास क्यों जाएंगे? किसी के हालचाल पूछने क्यों जाते हैं हम लोग? जब आपको patwar के लिए कुछ पढ़ना है तभी तो आप exampur राजस्थली प्लेटफॉर्म पर आए हैं, अन्यथा आपको मान लीजिए पढ़ना ही नहीं था तो फिर आप मूवी देखनी थी आपको, तो शायद मेरे हिसाब से राजस्थली प्लेटफॉर्म पर आप नहीं आते, आप किसी और दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाते। तो उसी प्रकार से इलाज, डॉक्टर, रोग, निदान और औषधि में से सबसे पहले किसी कोई व्यक्ति <clears throat> इलाज क्यों करवाएगा, डॉक्टर के पास क्यों जाएगा, निदान उसको क्यों चाहिए, औषधि क्यों चाहिए? क्योंकि वो रोग से जूझ रहा है। तो रोग पहले नंबर पे आएगा। तो देखिए आधा कार्य तो वैसे ही हो गया मेरा, आधा नहीं, यहां पर 99% काम मैंने कर लिया है, 99% मैं सही उत्तर पर पहुंच चुका हूं। यानी कि सबसे पहले रोग, रोग होने के बाद हम डॉक्टर के पास पहुंचेंगे, डॉक्टर इलाज करेगा और इलाज के बाद हमें औषधि देगा और औषधि के बाद हम परिपूर्ण स्वस्थ हो पाएंगे। तो ए उत्तर मैं इसका लगाऊंगा जो कि दो नंबर के रास्ते पर हमें लेके जाएगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। चौथा क्वेश्चन बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन। अब आप, आपको मैं मात्र और मात्र 10 सेकंड का समय दूंगा इस उत्तर का हल निकालने के लिए। आप मेरे साथ साथ में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। कमेंट आपके आ रहे हैं, बहुत ही लाजवाब बातें भी कर रहे हैं, फालतू की बातें नहीं करनी है हमें। तो देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, पेड़ है, बीज है, फूल है, फल है और पौधा है। ये पेड़ कहां से आया? क्या सीधा ही पेड़ आ जाता है क्या? पेड़ के बनने की क्या प्रक्रिया होती है? तो सर्वप्रथम बीज आते हैं। सर्वप्रथम बीज को भूमि में डाला जाता है।
बीज को मिट्टी में डाला जाता है। अगर मिट्टी होती तो सबसे पहले मैं यहाँ पर मिट्टी को सिलेक्ट करता, फिर बीज को, फिर उसके बाद में पौधा बनेगा। बीज से क्या बनेगा? पौधा। अब देखिए दो और पांच, सबसे पहले दो और पांच वाला क्रम मुझे कौन बता रहा है? ए वाला तो गलत हो जाएगा, बी वाला भी गलत है। दो और पांच, भाई बीज से सीधा ही पेड़ थोड़ी बनता है, बीज के बाद पौधा उगता है, पौधे के बाद में पेड़ बनता है, पेड़ के बाद फूल और फिर उसके बाद में क्या आते हैं? फल आते हैं। तो यहां पर दो, पांच, एक, तीन और चार नंबर है वो इसका सार्थक क्रम होगा। ये इनके मध्य लॉजिकल अरेंजमेंट है कि एक पौधे, एक बीज से किस प्रकार से फल हमें मिलते हैं। फल फल परिणामी है। हम लोग जितनी अच्छे मेहनत के बीज डालेंगे उतना ही अच्छा और प्यारा और मीठा और खट्टा और सुनहरा फल हमें दिखाई देगा। चलिए जी पांचवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपके सामने बहुत ही प्यारा और सार्थक उत्तर की तरफ चलते हुए, मकान, सड़क, कमरा, नगर और जिला। तो मेरे हिसाब से इसको रिवर्स मोड में भी आप लोग कर सकते हैं। रिवर्स मोड का मतलब है, यहां पर रिवर्स मोड का मतलब है कि सबसे बड़ा जो इसमें है वो जिला है, तो जिला बाद में आएगा, जिला है जो बाद में आएगा। जिला अगर रिवर्स मोड की बात करता हूं तो तीनों मुझे आ, मतलब एक दृष्टि दे रहे हैं। फिर उसके बाद में नगर जो है वो जिले से पहले आएगा। अगर शुरुआत की जाए बढ़ते क्रम में, अगर बढ़ते क्रम में देखा जाए, अगर बढ़ते क्रम में देखा जाए तो बढ़ते क्रम में सबसे पहले कमरा आएगा, और कमरा कहां पर होगा? मकान में। कमरा कहां पर होगा? मकान में। मकान कहां होगा? सड़क के किनारे। सड़क कहां होगी? नगर में। और नगर कहां होगा? जिले में। जिला कहां होगा? राज्य में। राज्य कहां होगा? देश में। देश कहां होगा? विश्व में। उसके आगे तो फिर अथा है, ब्रह्मांड आ जाएगा। ब्रह्मांड, आकाश, गंगाएं, कुछ भी बोल सकते हैं, अंतरिक्ष भी बोल सकते हैं आप। तो ये इसका बढ़ता क्रम हो गया। अगर इसे घटते क्रम में, यानी कि इसकी बात करूं तो मैं ये हो गया तीन, एक और उसके बाद में दो और उसके बाद में चार और पांच। अगर इसको घटते क्रम में लिखें, हम इसको किस क्रम में लिखें? घटते क्रम में लिखें तो मेरा घटता क्रम हो जाएगा पांच, चार, दो, एक और तीन। ये भी इसका उत्तर सही हो सकता है। चलिए जी छठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपको 10 सेकंड का समय। सबसे पहले छठवें क्वेश्चन का उत्तर कौन सा साथी दे पाता है? प्रस्तुति, सिफारिश, आगमन, चर्चा और परिचय। सबसे पहले उत्तर किसका आता है? देखें छठवां क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहले किसी व्यक्ति के द्वारा प्रस्तुति दी जाएगी तो वो क्या करेगा? आगमन करेगा, आएगा वो। आए बिना वो ना तो प्रस्तुति कर सकता है, ना परिचय कर सकता है, ना चर्चा कर सकता है। तो सबसे पहले तो वो आगमन करेगा। सबसे पहले तो वो क्या करेगा? आगमन करेगा। आगमन के बाद वो क्या करेगा? परिचय करेगा। सबसे पहले तो वो क्या करेगा?
आगमन करेगा। <clears throat> आगमन के बाद वो क्या करेगा? परिचय करेगा, है ना। और परिचय के बाद में क्या किया जाएगा? प्रस्तुति दी जाएगी। परिचय के बाद में क्या दी जाएगी? प्रस्तुति दी जाएगी। ये वाला क्रम देखिए, सबसे पहले तो उसने किया आगमन, फिर उसने किया परिचय, परिचय के बाद में चर्चा नहीं होगी, परिचय के बाद में प्रस्तुति होगी, प्रस्तुति के बाद में चर्चा की जाएगी, प्रस्तुति के बाद में क्या की जाएगी? चर्चा की जाएगी, और फिर अंत में क्या की जाएगी? सिफारिश की जाएगी, सिफारिश। तो छठवें क्वेश्चन का जो उत्तर आएगा मेरे प्यारे दोस्तों वो डी ऑप्शन लग रहा है। देखो सबसे पहले तो आगमन तीन नंबर, फिर उसके बाद में परिचय आ गया पांच नंबर, फिर उसके बाद में प्रस्तुति आ गई एक नंबर, फिर उसके बाद में चर्चा हो गई, फिर उसके बाद में सिफारिश हो गई। अब देखो बी ऑप्शन क्यों गलत है उसकी वजह ढूंढे, क्योंकि आप लोगों ने कई सारे साथी हैं जो बी ऑप्शन की तरफ भी गए होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ये करवा रहा है आगमन, फिर परिचय करवा रहा है, परिचय के बाद वो चर्चा करवा रहा है, चर्चा के बाद वो सिफारिश करवा रहा है, फिर प्रस्तुति करा रहा है। तो प्रस्तुति करने के लिए सिफारिश की आवश्यकता नहीं होती, पहले प्रस्तुत करोगे फिर उसके बाद में सिफारिश की जाएगी, प्रस्तुति के बाद ही चर्चा की जाएगी। कोई विषय ही नहीं होगा आपके पास में चर्चा करने का, प्रस्तुति नहीं करोगे तो फिर बातें तो कौन करेगा, है ना। पहले चर्चा नहीं होगी, आपके आगमन पे ही चर्चा नहीं होगी, तो बी ऑप्शन गलत होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। सातवां क्वेश्चन आपके सामने, तपाक से सबसे पहले किस प्यारे साथी का उत्तर आता है। देखिए सातवां क्वेश्चन, दस सेकंड का समय। पुलिस, दंड, अपराध, न्यायमूर्ति और फैसला। सबसे पहले सातवें क्वेश्चन पर कौन बाजी मारता है दोस्तों, आने दीजिए आंसर। सबसे पहले कोई भी व्यक्ति अगर दंड, पुलिस और न्यायमूर्ति और फैसले के चक्कर में पड़ेगा तो वो सबसे पहला और पहला कार्य करेगा अपराध का। सबसे पहला और पहला कार्य क्या करेगा? अपराध का। अपराध के बाद में उसे कौन उठा ले जाएगा? अपराध के बाद में उसे पुलिस उठाएगी और पुलिस उसे ले जाकर के कहां प्रस्तुत करेगी? न्यायमूर्ति के सामने प्रस्तुत करेगी, न्यायमूर्ति के सामने प्रस्तुत करेगी। और न्यायमूर्ति जी है वो फैसले के रूप में, फैसले के रूप में उन्हें क्या देंगे? दंड देंगे। फैसले के रूप में दंड दिया जाएगा, फैसले के रूप में। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, जब फैसला आता है उसके बाद ही दंड आता है कि आज कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा तो फैसला सुनाने के बाद में पता चलता है कि भाई साहब ये दंड मिला है इनको। तो सबसे पहले अपराध करवाइए आप, अपराध के बाद में पुलिस को पकड़वाइए, पकड़वा रहे हैं पुलिस, और पुलिस उसे सीधा ही दंड नहीं देगी, पुलिस उसे सीधा ही दंड नहीं देगी, वो न्यायमूर्ति के समक्ष पेश करेंगे, न्यायमूर्ति से फैसला सुनाएंगे और फैसले के रूप में दंड दिया जाएगा। तो सातवां क्वेश्चन था, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। चलिए आठवें क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। Logical Arrangment of word हम पढ़ रहे हैं, शब्दों के सार्थक क्रम के बारे में चर्चा कर रहे हैं। आठवां क्वेश्चन जो कि आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, <clears throat> बच्चा है, डॉक्टर है, बीमारी है, दवाई है, अस्पताल है। भाई बीमार कौन होगा? बच्चा होगा। बीमार कौन? डॉक्टर साहब तो बीमार होंगे नहीं। तो सबसे पहले तो बच्चा आ गया। बच्चा क्या हो गया? बीमारी। बच्चे को बीमारी लग गई। बच्चे को क्या लग गई? बीमारी। बीमारी के उपरांत आप कहाँ गए? अस्पताल। बीमारी के उपरांत आप कहाँ गए? अस्पताल। अस्पताल गए। अस्पताल के बाद में आप किससे मिले? डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब ने आपको दवाई दी। दवाई के बाद में आप बीमारी से निदान मिल गया आपको और फिर आप घर आ गए। यानी कि सबसे पहले तो पहले नंबर पे बच्चा आ गया, फिर दूसरे नंबर पे बीमारी आ गई। बीमारी के उपरांत आप अस्पताल में गए तो देखो पहले से पहला पहले पे, पहला पहले पे तो ठीक है दोनों में, फिर तीसरे में बीमारी है तो A option, A option, D option अपना गलत हो जाएगा। तो यही इसका क्रम रहने वाला है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आगे वाला क्वेश्चन नौ नंबर क्वेश्चन। सबसे पहले देखते हैं कौन सा साथी बाजी मारता है इसमें। शायद मजा भी आएगा आपको इसमें, और आप आपस में एक कंपटीशन भी खेल सकते हैं, होली वाला कंपटीशन भी खेल सकते हैं कि इस नौवें क्वेश्चन का सही जवाब कौन बताएगा। देखिए दोस्तों, आय है, शोहरत है, शिक्षा है और रोजगार है। ये अगर शिक्षा साथ में हो और शिक्षा के साथ रोजगार हो और फिर आय हो, फिर शोहरत हो, तो सबसे पहले जो प्राइमरी चीज काम में आएगी वो आपके काम में आएगी शिक्षा। वो आपके क्या काम में आएगी? शिक्षा। अगर शिक्षा नहीं है तो फिर मामला गड़बड़ है। शिक्षा के द्वारा आप रोजगार प्राप्त कर सकते हैं, शिक्षा के द्वारा आप रोजगार प्राप्त कर सकते हैं और रोजगार के प्राप्त करने उपरांत आप आय भी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहां पर आय लीजिए और उसके बाद में आपको क्या मिलेगी? शोहरत मिलेगी। तो तीन चार एक दो कौन से ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही और सही जवाब होगा। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। कंप्यूटर जी आपके सामने खटेखट उत्तर लगा रहे हैं और आप फटाफट उत्तर दीजिए। बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन दसवां, बहुत ही लॉजिकल, लॉजिकल क्वेश्चन है अपना, बहुत ही प्यारा। देखो सबसे पहले यहां पर घटते और बढ़ते क्रम की बात करते हैं। घटते और बढ़ते क्रम की अगर बात करते हैं, घटते और बढ़ते क्रम में सबसे पहले अगर बात की जाए तो सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कौन होता है? सबसे बड़ा कौन होता है? या सबसे छोटे के बारे में बात करते हैं तो सबसे छोटा होता है पुत्र। सबसे छोटा कौन होता है? पुत्र। पुत्र के बाद पुत्र, पुत्र के बाद क्या हो गया? पुत्र। देखो ये तो हो गया पुत्र, पुत्र किसी का पुत्र होगा। पुत्र के बाद यहां पर क्या हो सकता है? पिता। पुत्र के बाद यहां पर क्या हो सकता है? पिता। तो देखो ये तो एक नंबर पर, ये दो नंबर पर और ये पिताजी तीसरे नंबर पर। तो ऐसा कौन सा आपको नजर आ रहा है? भाई मुझे तो ए ऑप्शन नजर आ रहा है। सबसे पहले तो पुत्र हो गया, फिर पुत्र हो गया, फिर पिता हो गया, फिर पितामह हो गया और फिर प्रति पितामह हो गया। प्रति पितामह, पिता से बड़ा कौन हो गया? पितामह। पितामह।
और पितामह से बड़ा कौन सा हो गया? प्रपितामह, प्रपितामह। अब देखो यहां पर मैं इसको देसी लैंग्वेज में लिख देता हूं, पोता, बेटा, है ना, पापा, दादा और प्रपितामह यानी परदादा, परदादा, प्रपितामह यानी कि परदादा। तो ये भी क्रम बैठ सकता है, तो इसका ए उत्तर हम सही जवाब लगाएंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आगे वाला क्वेश्चन आपके सामने ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, तपाक से उत्तर दीजिए। देखें झटाक से, झटाक से उत्तर आने दीजिए। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है भाई, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, लाजवाब। आने दीजिए आंसर्स। देखें यहां पर है पुस्तक, शब्द, अक्षर, वाक्य, अध्याय और पृष्ठ, यानी कि एक पुस्तक के बनने के अंदर कौन कौन कारगर है, कौन कौन कारगर है वो आपको बताना है। तो आने दीजिए, उत्तर आने दीजिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अक्षर हो, सबसे पहले अक्षर होगा, और अक्षर किसका निर्माण करेंगे? शब्द का। सबसे पहले अक्षर है वो किसका निर्माण करेंगे? शब्द का। अक्षर किसका निर्माण करेंगे? शब्द का। शब्द किसका निर्माण करेंगे? वाक्य का। वाक्य किसका निर्माण करेंगे? अध्याय का, अध्याय का। और अध्याय किसका निर्माण करेगा? अध्याय किसमें लगेगा? पृष्ठ में। और पृष्ठ जाकर के कहाँ किसको बनाएगा? पुस्तक को बनाएगा। तो देखो अरेंजमेंट देखो, सबसे पहले तीसरा, फिर उसके बाद में दूसरा, फिर उसके बाद में वाक्य, और फिर उसके बाद में पांचवा अध्याय, पांचवा अध्याय, और छठवां क्या हो गया? पृष्ठ, और फिर हो गया एक नंबर। यानी कि ग्यारह नंबर में जो उत्तर आएगा प्यारे दोस्तों वो आएगा अपना तीन, दो, चार, पांच, छह और एक, यानी कि सी ऑप्शन आएगा। कुछ लोग डी ऑप्शन की तरफ जा रहे हैं, वो सोच रहे होंगे कि सबसे पहले पृष्ठ बनेगा फिर अध्याय बनेगा। नहीं जी, पृष्ठ किससे पहले, पृष्ठ जो होता है पृष्ठ, उससे पहले क्या बनेगा? अध्याय बनेगा। अध्याय एक पृष्ठ का भी हो सकता है, अध्याय आधे पृष्ठ का भी हो सकता है, अध्याय एक बटा चार पृष्ठ का भी हो सकता है। तो सबसे पहले अध्याय है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने देखते हैं। सबसे पहले कौन बाजी मारता है? कक्षा में पहुंचा जा रहा है, यूनिफॉर्म पहनी जा रही है, बस पकड़ी जा रही है, प्रार्थना सभा में उपस्थित होना है, पाठ्य पुस्तक खोलना, यानी कि एक विद्यार्थी के स्कूल के गमन के ऊपर चर्चा हो रही है। तो आने दीजिए आंसर्स दोस्तों। सबसे पहले कोई भी विद्यार्थी है वो उठेगा, नहाएगा, तैयार होगा, फिर वो यूनिफॉर्म पहनेगा, फिर वो क्या पहनेगा? यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म पहनेगा। यूनिफॉर्म पहनने के बाद में क्या करेगा? यूनिफॉर्म पहनने के बाद में वो बस पकड़ेगा। यूनिफॉर्म पहनने के बाद में वो बस पकड़ेगा। बस पकड़ने के बाद वो वहां पर कहां पहुंचेगा? प्रार्थना सभा, स्कूल में उपस्थित होगा, स्कूल में उपस्थित होगा, फिर वो कक्षा में पहुंचेगा, फिर वो पाठ्य पुस्तक खोलेगा। यानी कि पहले नंबर पर कौन आया? चार, दूसरे पर तीन, तीसरे पर दो और चौथे पर पांच और छठवें पर कौन आ रहा है? एक, सॉरी पांचवें पर, तो तीन चार दो पांच एक, तीन, ये सॉरी चार तीन दो पांच एक, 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 सी ऑप्शन। बारह नंबर में दोस्तों सी ऑप्शन आएगा, सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, देखो ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, तेरह नंबर क्वेश्चन है आज का, और बहुत ही एक अपने आप में एक शब्दों का सार्थक क्रम हमें दर्शा रहा है, शब्दों का एक सार्थक क्रम दर्शा रहा है। तेरह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन। तो आइए दोस्तों तेरह नंबर के बारे में देखते हैं और सभी का स्वागत है फिर से। तेरह नंबर में देखिए, सबसे पहले अगर मैं बढ़ते और घटते क्रम की बात करूं तो सबसे पहले यहां ऑप्शन की नजर डालते हैं तो सबसे पहले बैलगाड़ी आई। ज्यादातर इसमें बढ़ता क्रम ही होगा, ज्यादातर इसमें कौन सा क्रम होगा? बढ़ता क्रम ही होगा। सबसे पहले बैलगाड़ी से यात्रा प्रारंभ की गई, बैलगाड़ी से, बैलगाड़ी से यात्रा करते करते बस, हवाई जहाज, घोड़ा और रॉकेट में अपन घोड़े पे आए। किस पे आए? घोड़े पर। घोड़े के बाद में बस, हवाई जहाज और रॉकेट के बाद में हम बस पे चले। किस पे चले? बस पे। बस के बाद में हम हवाई जहाज पे आए। बस के बाद में हम किस पे आए? हवाई जहाज पे, हवाई जहाज। और हवाई जहाज से बहुत ही मुश्किल लोग हैं जो रॉकेट का सहारा लेते हैं। तो ये क्रम होगा, सबसे पहले दो नंबर आएगा, फिर उसके बाद में चार नंबर, फिर उसके बाद में एक नंबर, फिर उसके बाद में तीन नंबर और फिर उसके बाद में पांच नंबर। तो दो चार एक तीन पांच, दो चार एक तीन पांच, यानी कि सी ऑप्शन है वो हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करते हैं। आज का चौदहवां क्वेश्चन, अब थोड़ी स्पीड बढ़ाते हैं, अब थोड़ी स्पीड बढ़ाते हैं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन चौदहवां, आने दीजिए आंसर देके तपाक से। देखो सबसे पहले वाक्य, शब्द, अध्याय, वाक्यांश और अनुच्छेद। अगर सबसे पहले बात की जाए तो सबसे पहले शब्द आना चाहिए। अगर बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम की बात करें, अगर बढ़ते क्रम की बात करें तो सबसे पहले क्या आना चाहिए? शब्द आना चाहिए। तो यहां पर दो नंबर से शुरू होना चाहिए, दो नंबर से एक ऑप्शन शुरू हो रहा है। शब्द के बाद में वाक्य का निर्माण होता है, यानी दो और एक से, तो दो और एक हमें मिल नहीं रहा है, तो एक बार घटते क्रम के ऊपर भी चलते हैं। एक बार कौन से क्रम के ऊपर चलते हैं? घटते क्रम के ऊपर भी। घटते क्रम के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो घटते क्रम में सबसे बड़ा, देखो सबसे बड़ा वाक्य, शब्द, अध्याय, वाक्यांश और अनुच्छेद में सबसे बड़ा अध्याय होता है। सबसे बड़ा कौन होता है? अध्याय। अध्याय से जो छोटा होता है, अध्याय से छोटा होता है अनुच्छेद। अध्याय से छोटा, सॉरी, अध्याय से जो छोटा होता है वो अनुच्छेद होता है, अनुच्छेद। और अनुच्छेद से छोटा कौन होता है? वाक्य। अनुच्छेद से छोटा कौन होता है? वाक्य। और यहां पर आप देख रहे होंगे वाक्यांश लिखा हुआ, वो वाक्य का अंश होता है। वाक्यांश, वाक्यांश, और फिर उसके बाद छोटा कौन होता है? शब्द। तो यहाँ पर अगर चर्चा की जाए तो तीन नंबर, फिर उसके बाद में पांच नंबर, फिर उसके बाद में वाक्य का एक नंबर, फिर उसके बाद में चार नंबर और फिर शब्द का दो। ये तो इसका हो गया घटता क्रम। ये तो इसका कौन सा हो गया? घटता क्रम, घटता क्रम। अगर बढ़ते क्रम की बात करते हैं तो दो, चार, एक, पांच और तीन होना चाहिए था, यानी कि सबसे पहले शब्द, फिर उसके बाद में वाक्यांश और फिर उसके बाद में वाक्य। ये एक वाक्य हो गया, ये एक वाक्य हो गया, तो इसका ये अंश हो गया। अब यहाँ पर शब्द दो हो गए, शब्द क्या हो गए? दो हो गए, लेकिन ये एक वाक्य का क्या हो गया? अंश हो गया। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन की डिमांड की अगर बात करें तो यहां पर तीन, तीन, पांच, एक, चार, दो, यानी कि सी ऑप्शन होगा। इन दोनों में से कोई ना कोई एक उत्तर होगा। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। पंद्रह नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आओ दोस्तों, पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर में है मेरे पास में महासागर, वर्षा, बादल, नदी और मानसून। यानी कि महासागर कैसे बनेगा पंद्रह नंबर में आने दीजिए आंसर्स। महासागर कैसे बनेगा? सबसे पहले मानसून आएगा। सबसे पहले क्या आएगा? मानसून। मानसून आने के बाद में बादल होंगे, बादल होने के बाद वर्षा और नदी में सबसे पहले वर्षा होगी। वर्षा किसका रूप लेगी? नदी का। और फिर वो कहाँ जाएंगे? महासागर के अंदर विलुप्त होंगे। तो सबसे पहले मानसून को लाओ आप। तो ए और सी ऑप्शन तो वैसे ही गलत है। सबसे पहले मानसून के ऊपर चर्चा की अपन ने, उसके बाद में मानसून से क्या बनने वाले हैं? मानसून से बादल बनेंगे दोस्तों, डायरेक्ट वर्षा नहीं होगी, डायरेक्ट वर्षा नहीं होगी। मानसून से बनेंगे बादल, बादल से होगी वर्षा, वर्षा से नदी बनेगी, नदी से क्या बनेगा? महासागर। तो बी ऑप्शन लगा देता हूं। सोलहवें क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अब थोड़ी स्पीड बढ़ा दीजिए, जल्दी जल्दी करते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन के ऊपर पहुंच चुके हैं और आपका जवाब आने दीजिए। सबसे पहले <clears throat> जन्म है, फिर मृत्यु है, फिर अंत्येष्टि है, फिर विवाह है, फिर शिक्षा है। तो एक किसी व्यक्ति के जीवन का क्रम हो गया। सबसे पहले वो जन्म लेगा, सबसे पहले वो क्या लेगा? जन्म लेगा। जन्म के बाद में क्या मृत्यु होगी, अंत्येष्टि होगी, विवाह होगा या शिक्षा होगी? तो जन्म के बाद में शिक्षा होगी। जन्म के बाद में क्या होगी? शिक्षा होगी। यहां पर अंत्येष्टि नहीं, अंत्येष्टि नहीं होगी। अंत्येष्टि तो सबसे बाद में होती है, मर जाने के बाद में अंत्येष्टि की जाती है, उससे पहले नहीं होती। तो सबसे पहले जन्म होगा, फिर शिक्षा प्राप्त करेगा, फिर उसका विवाह होगा, विवाह के बाद वो जाएगा मृत्यु के निकट और फिर उसकी अंत्येष्टि होगी। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब मैं लगाने वाला हूं। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करते हैं। आइए दोस्तों, अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने। ये एक बादल के बनने की एक प्रक्रिया है। सत्रह नंबर क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, तो आप जवाब दीजिए। सबसे पहले वर्षा या वाष्पन या जल या संघनन। तो भाई देखो, वर्षा संघनन, जल और बादल और वाष्पन। तो भाई देखो, अगर वर्षा नहीं होगी तो जल कहां से आएगा? अगर वर्षा ही नहीं होगी तो जल कहां से आएगा दोस्तों? वर्षा ही नहीं होगी तो सबसे पहले तो आप वर्षा कराओ, सबसे पहले तो आप वर्षा कराओ। देखो सबसे पहले यहाँ बादल बनवा रहे हैं, बादल नहीं बनेगा, बादल के बाद वो जल बना रहे हैं, जल के बाद वो संघनन, तो ये तो प्रक्रिया गलत होगी। मैं यहाँ पर सबसे पहले वर्षा करवा रहा हूं, फिर वर्षा से जल एकत्रित होगा, जल से वापस वाष्पन बनेगा, वाष्पन से संघनन होगा और संघनन के बाद में क्या बनेंगे? बादल, और बादल के बाद वापस क्या हो जाएगी? वर्षा हो जाएगी। तो ए ऑप्शन लगा रहा हूं, बाकी के क्यों गलत है उनके बारे में बात कर लेते हैं। पहले जल, फिर उसके बाद में वाष्पन, फिर उसके बाद में बादल, बादल के बाद संघनन कराया। नहीं भाई, बादल है जो संघनन की प्रक्रिया के द्वारा ही बनता है। डी ऑप्शन के बारे में बात करते हैं तो पहले वाष्पन है, फिर उसके बाद में जल है, फिर उसके बाद में बादल है, फिर संघनन है और फिर वर्षा है। नहीं भाई, डी ऑप्शन भी यहाँ पर हमें गलत ही आइडिया दे रहा है। तो सबसे पहले वर्षा, वर्षा के बाद में जल आया जमीन पर, जमीन पे जल आने के बाद में वाष्पन हुआ, उठा वो, वाष्पन बनने के बाद में बादलों का निर्माण, संघनन, फिर बादल बना वो। तो एक प्रक्रिया हो गई है, विज्ञान का क्वेश्चन हो गया, बड़ा ही प्यारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ये बहुत ही प्यारा और अच्छा क्वेश्चन 18 नंबर, तो आने दीजिए आंसर, तपाक से देखें, आपके उत्तर का इंतजार है। देखो सबसे पहले यात्रा, यात्रा शुरू की जाती है, फिर उसके बाद में यात्रा शुरू की जाती है, यात्रा के बारे में सोचा जाता है, आरक्षण, आरक्षण, गंतव्य स्थान, भुगतान या आरक्षण के लिए सही का सीट की उपलब्धता, इनमें से इनका क्रम अगर हमें जमाना है तो पहला ऑप्शन मैं अगर लेता हूं तो यात्रा के बाद देखो इसको ऑप्शन से कैसे करेंगे, क्वेश्चन को ऑप्शन से कैसे करेंगे, ऑप्शन से किस प्रकार करेंगे वो एक बार देखते हैं, ज्यादा समय तो लगेगा नहीं, ऑप्शन से भी थोड़ा सा ट्राई किया जाए। तो देखो यहां सबसे पहले ए ऑप्शन लेते हैं। अगर ए ऑप्शन के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले यात्रा, और यात्रा के यात्रा से आप सीधा ही गंतव्य स्थान पर नहीं पहुंच पाओगे, सीधा ही आप पहले गंतव्य स्थान पर पहुंचे, पहले गंतव्य स्थान पर, फिर आपने भुगतान किया, नहीं जी ऐसा तो कतई नहीं होगा। आप पहले गंतव्य स्थान पर पहुंचे, आपने यात्रा की, आरक्षण के लिए उपलब्धता है या नहीं है वो नहीं होगा, भुगतान नहीं, गंत, फिर लास्ट में आरक्षण नहीं, ये क्रम गलत है। सबसे पहले आप गंतव्य स्थान पर आपको जाना है तो आपके पास में गंतव्य स्थान होना चाहिए, गंतव्य स्थान होना चाहिए। गंतव्य स्थान के बाद आप आरक्षण की उपलब्धता देखेंगे कि भाई सीट उपलब्ध है कि नहीं है, सीट उपलब्ध है कि नहीं है, ये देखेंगे, बिल्कुल देखेंगे। फिर उसके बाद में आप क्या करेंगे, भुगतान करेंगे। आप क्या करेंगे, भुगतान। भुगतान के बाद में आपका आरक्षण होगा, भुगतान के बाद में आपका रिजर्वेशन होगा, आरक्षण।
रिजर्वेशन, आरक्षण, और रिजर्वेशन के बाद में आप क्या करेंगे? यात्रा करेंगे। रिजर्वेशन के बाद में आप क्या करेंगे? यात्रा। तो मैं डी ऑप्शन लगाऊंगा दोस्तों, जो कि इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, 18 नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आइए दोस्तों 19 नंबर के बारे में बात करते हैं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, परिवार, समुदाय, सदस्य, इलाका और देश। तो सबसे पहले एक व्यक्ति है वो मिलता है, एक सदस्य मिलता है, एक सदस्य मिलता है, और वो सदस्य किसका निर्माण करता है? परिवार का। सदस्य किसका निर्माण करता है? परिवार का। तो सबसे पहले एक नंबर पे तो 3 नंबर वाला आएगा, 3 नंबर वाला आएगा। सदस्य किसका निर्माण करता है? परिवार का। तो अभी तो कांटे की टक्कर चल रही है, अब ऑप्शन से करेंगे सब कोई। फिर वो किसका निर्माण करेगा? परिवार है जो एक समुदाय का निर्माण करेगा। परिवार है वो एक किसका निर्माण करेगा? समुदाय का। और समुदाय के बाद में आप किसका निर्माण करोगे? इलाके का। तो यहाँ देश का नहीं होगा, सबसे पहले इलाके का, और इलाके के बाद क्या होगा? देश का निर्माण होगा। यानी कि सदस्य मिलकर परिवार, फिर समुदाय, फिर इलाका बनेगा, और फिर सबसे लास्ट में क्या बनेगा? देश बनेगा। तो बी उत्तर में लगाऊंगा दोस्तों 19 नंबर में बी उत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। बीसवां क्वेश्चन, बीसवां क्वेश्चन, थका मांदा रात्रि, अपने दिन, नींद और कार्य। एक व्यक्ति के दिन भर की दिनचर्या के बारे में यहां पर बात हुई है। सबसे पहले शुरुआत किससे होगी? देखो सबसे पहले तो वो उठेगा, यानी उठने के बारे में तो बात नहीं की है, तो सबसे पहले दिन से शुरुआत होगी। सबसे पहले किससे शुरुआत होगी? दिन से। सबसे पहले दिन से शुरुआत होगी। दिन से शुरुआत होने के बाद में वो दिन भर काम करेगा। दिन भर वो क्या करेगा? कार्य करेगा। दिन भर क्या करेगा? कार्य। कार्य के बाद में वो थकेगा। कार्य के बाद में वो क्या होगा? थकेगा। कार्य के बाद में रात्रि नहीं होगी, कार्य के बाद वो थकेगा, और थकने उपरांत वो क्या हो, क्या होगी? रात्रि। थकने के बाद रात हो जाएगी भाई, रात तक आ जाएगा, और रात्रि के बाद वो क्या लेगा? नींद लेगा। तो यहाँ पर जो मेरा ये वाला उत्तर गलत हो रहा है, क्योंकि नींद पहले ली जा रही है फिर रात हो रही है, तो रात होने के बाद में नींद ली जाती है, नींद लेने के बाद रात नहीं होती है। तो 3 5 1 2 4, 3 5 1 2 4 मेरा सही और सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। आइए आज का 21वां क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारा और उम्दा क्वेश्चन। ये एक प्रकार का बोल सकते हैं कि विद्यार्थी के एक जीवन में ये जो गवर्नमेंट जॉब की एग्जाम कर रहा है उसके ये कार्य तो डेफिनेटली होते ही हैं, और आप सबके भी होते हैं, आप सबके भी हैं ही हैं। तो 21वें क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले है परिवीक्षा काल, साक्षात्कार, चयन, नियुक्ति, विज्ञापन, आवेदन पत्र। तो सबसे पहले कोई भी वैकेंसी आती है उसका विज्ञापन आता है। सबसे पहले कोई भी वैकेंसी आती है उसका क्या आता है? विज्ञापन। विज्ञापन के बाद में सबसे पहले आप आवेदन नहीं करते, सबसे पहले विज्ञापन आता है, विज्ञापन के बाद में आप आवेदन करते हैं। विज्ञापन के बाद आप क्या करते हैं? आवेदन।
आवेदन के बाद आपका साक्षात्कार होता है, चयन नहीं होता, आपका साक्षात्कार यानी परीक्षा कह सकते हैं, वो आपका इंटरव्यू कह सकते हैं। तो यहां पर एक तो करवा रहा है नियुक्ति और एक करवा रहा है चयन और एक करवा रहा है साक्षात साक्षात्कार। तो मैं सी ऑप्शन पे जाऊंगा भाई, चयन और नियुक्ति नहीं होगी, आपका साक्षात्कार होगा, फिर आपका चयन किया जाएगा, फिर उसके बाद में आपकी नियुक्ति होगी, नियुक्ति के बाद में परिवीक्षा काल होगा। ये परिवीक्षा काल को प्रोबेशन पीरियड बोलते हैं, आपको ट्रेनिंग भी बोल सकते हैं इसको। आपको जांचा जाएगा कि आप इस नौकरी के काबिल है या नहीं है। तो इस प्रकार का जो कार्य होता है वो परिवीक्षा काल कहलाता है। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं और तपाक से उत्तर आने दीजिए। 22 नंबर आपके सामने, ये पुस्तक है, लुगदी है, लकड़ी का लट्ठा है, वन है, कागज है। तो यहां पर एक पुस्तक के बनने का कार्य बताया गया है। 22 नंबर क्वेश्चन का आंसर आने दीजिए, तपाक से देखें। सबसे पहले सबसे पहले ये लुगदी, ये लकड़ी का लट्ठा, वन, कागज, ये कहां से प्राप्त किए जाएंगे? सबसे पहले वन में जाएगा व्यक्ति। सबसे पहले कहां जाएगा? वन में जाएगा। तो वन में जाने वाला तो ऑप्शन ही मेरे पास में एक ही है। सबसे पहले वन में जाएगा, वन में जाने के बाद वो लकड़ी का लट्ठा उठाएगा, लकड़ी का लट्ठा उठाएगा, लकड़ी का लट्ठा कागज बनने की प्रक्रिया है। लकड़ी के लट्ठे के बाद में लुगदी बनाई जाएगी, लुगदी बनाई जाएगी और लुगदी से क्या बनाया जाएगा? कागज बनाया जाएगा और कागज से क्या बनाई जाएगी? पुस्तक बनाई जाएगी। तो ये जो अपन कहते हैं ना भाई कागज ज्यादा खराब मत किया करो, तो उससे क्या वनों को नुकसान होता है। तो सेम वही वाली चीज है, कागज को ज्यादा खराब करने पर वनों का इस प्रकार से नुकसान होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आज का तेईस नंबर क्वेश्चन बहुत ही प्यारा और दमदार क्वेश्चन। चट्टान, पहाड़ी, पर्वत, पर्वतमाला, पत्थर। वाह भाई, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। एक ज्योग्राफी भी क्लियर हो जाएगी आपके इसमें, ज्योग्राफी भी आप क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहले अगर सबसे बड़े की बात करते हैं, सबसे बड़े की बात अगर की जाए तो सबसे बड़ी पर्वतमाला होती है। सबसे बड़ी क्या होती है? पर्वतमाला होती है। सबसे बड़ी, सबसे बड़ी भाई पर्वतमाला होती है। तो घटता और बढ़ता क्रम दोनों ही देखते हैं। पर्वतमाला से जो छोटा होता है वो होता है अपना पर्वत। पर्वत से छोटी होती है पहाड़ी, पहाड़ी से छोटा पत्थर तो नहीं होगा, पहाड़ी से छोटा पत्थर तो नहीं होगा। यानी कि ये अपना घटता क्रम नहीं है, बढ़ते क्रम में देखते हैं। बढ़ते क्रम में देखते हैं तो सबसे छोटा हो गया पत्थर, सबसे छोटा हो गया पत्थर। पत्थर से क्या बनेगी? पत्थर से क्या बनेगी? चट्टान बनेगी। पत्थर से चट्टान बनेगी, चट्टान से पहाड़ी बनेगी, पहाड़ी से पर्वत बनेगा, पर्वत से पर्वतमाला बनेगी। तो बी ऑप्शन में लगाऊंगा। डी ऑप्शन क्यों गलत हो गया? क्योंकि पत्थर से सीधी पहाड़ी बना रहे थे और सबसे लास्ट में पर्वतमाला से आप चट्टान बना रहे थे, इस वजह से गलत हो जाएगा तेईस नंबर में। तो चलिए बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट होगा। 24 नंबर के बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों। 24 नंबर बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। वर्षा, मानसून, बचाव, बाढ़, शरण, राहत। एक मानसून से वर्षा।
बाढ़ आने का बचाव, राहत, उस टाइप का परिदृश्य आपको दिया हुआ है। तो आने दीजिए दोस्तों आंसर देके तपाक से। सबसे पहले मानसून आएगा, अगर मानसून ही नहीं आएगा, सबसे पहले मानसून आएगा। सबसे पहले क्या आएगा? मानसून। मानसून वर्षा के बाद नहीं आता, सबसे पहले मानसून आएगा, फिर वर्षा होगी, वर्षा के बाद में बाढ़ आएगी, बाढ़ से बाढ़ के बाद हम बचाव करेंगे, बचाव के बाद हम शरण देंगे, शरण के बाद हम राहत तक पहुंचेंगे, फिर हम राहत ले पाएंगे। तो इसका उत्तर करेक्ट आंसर होगा वो सी ऑप्शन होगा दोस्तों। बहुत ही अच्छा और प्यारा उत्तर सी ऑप्शन है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। 25वां क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, आने दीजिए आंसर्स देखें। दुर्घटना, न्यायाधीश, डॉक्टर, वकील और पुलिस। 25 नंबर क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन है, आने दीजिए आंसर्स 25 नंबर का। अब आप भी उत्तर थोड़ा देना शुरू करें। देखें, सबसे पहले न्यायाधीश, डॉक्टर और वकील और पुलिस कब आते हैं? जब दुर्घटना होती है। तो सबसे पहले दुर्घटना होगी डेफिनेटली। सबसे पहले क्या होगी? दुर्घटना। दुर्घटना के बाद में आपको डॉक्टर के पास ले जाया जाएगा, आप न्यायाधीश के पास नहीं जाएंगे, आप न्यायाधीश के पास नहीं जाएंगे। दुर्घटना के बाद में आप डॉक्टर के पास जाएंगे और डॉक्टर के बाद आपको पुलिस लेने आएगी, पूछने आएगी कि भाई कैसे हुई दुर्घटना। तो आप सीधा ही वकील के पास नहीं जाएंगे, आपके पास में पुलिस आएगी। आपके पास में क्या आएगी? पुलिस। पुलिस के बाद वकील साहब आएंगे, फिर न्यायाधीश साहब के सामने मामला जाएगा कि ये दुर्घटना हुई कैसे है। तो ये एक क्रम हो गया, एक प्यारा सा क्रम हो गया, अच्छा और प्यारा क्रम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, <laughs> ये मतलब आपको चोट देने वाला क्वेश्चन है। और देखते हैं, देखिए सबसे पहले किस प्यारे साथी का उत्तर आता है। कभी नहीं, कभी कभी, सामान्यतः, यदा कदा, हमेशा। तो इसका किस प्रकार से क्रम हम लगा सकते हैं? हाँ देखो, कभी कभी से यदा कदा छोटा होता है और यदा कदा से छोटा होता है कभी नहीं। तो या तो कभी नहीं से शुरुआत करो, सबसे जो, या तो बिल्कुल ही नहीं, तो या तो एक नंबर से शुरुआत करो, या फिर ये या तो बढ़ते क्रम में शुरुआत करो। बढ़ते क्रम में शुरुआत करने का मतलब है कि जीरो पे जाओ, फिर वन पे जाओ, फिर तीन पे जाओ, या तो इस तरीके से शुरुआत करो या फिर तीन से शुरुआत करो। तो यहाँ एक नंबर कभी नहीं तो आ ही नहीं रहा है, तो एक नंबर सबसे अंत में आएगा, ये अपन पता लगा सकते हैं। एक नंबर सबसे अंत में आएगा, इन दोनों में से उत्तर होगा अपना। तो सबसे पहले होगा पांच नंबर वाला हमेशा। हमेशा के बाद में होता है कभी कभी नहीं, सामान्यतः। सबसे बड़ा हमेशा होता है, हमेशा से बड़ा होता है सामान्यतः, सामान्यतः यानी तीन नंबर वाला आएगा, यानी ये ये तो गलत हो गया अपना। अब देखो एक ही ऑप्शन बचा है मेरे पास में, पांच तीन दो चार एक। तो सबसे बड़ा हो गया हमेशा, फिर सामान्यतः, फिर कभी कभी, और कभी कभी से छोटा होता है यदा कदा।
है ना। और सबसे छोटा होता है कभी नहीं। तो यहां पर देखो इस जगह आपके कंफ्यूज होगा सामान्यतः और कभी कभी में। तो सामान्यतः मतलब ये जनरल थिंग हो गई, जनरल जो हमेशा से होती जाती है, हमेशा से। एक तो हमेशा ही होती है और एक दस दिनों में नौ बार होती है और एक दस दिनों में तीन बार होती है वो कभी कभी, और दस दिनों में एक बार होती है वो यदा कदा दर्शन देते हो आप, यदा कदा। मैं रोज ही कोचिंग आता हूं तो ये तो हो गया हमेशा। मैं सामान्यतः कोचिंग आता हूं यानी कभी छुट्टी भी मार लेता हूं। मैं कभी कभी कोचिंग आता हूं यानी कि आधे दिन छुट्टी आधे दिन कोचिंग। मैं यदा कदा दर्शन देता हूं यानी कि कोई एक आधे दिन आता हूं। मैं कभी कोचिंग नहीं आता यानी कभी नहीं, है ना। तो ये सी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए सत्ताईस नंबर के बारे में बात करते हैं। फौरन आंसर आने दीजिए। एक शिशु के बारे में चर्चा हो रही है सत्ताईस नंबर का। देखते हैं सबसे पहले किस प्यारे साथी का उत्तर आएगा। सबसे पहले इस दुनिया में शिशु आएगा और शिशु है वो क्या होगा, बालक बनेगा। शिशु है वो क्या बनेगा, बालक। बालक से किशोर बनेगा। तो भाई सबसे पहले बालक नहीं होगा, सबसे पहले प्रौढ़ भी नहीं होगा, सबसे पहले दो नंबर वाला वृद्ध भी नहीं होगा, और सबसे पहले शिशु आएगा। सबसे पहले शिशु वो क्या बनेगा, बालक। बालक से किशोरावस्था में आएगा, किशोरावस्था से वो प्रौढ़ बनेगा, प्रौढ़ से वो वृद्ध बनेगा, है ना। तो ये उत्तर होगा अपना सी ऑप्शन, सत्ताईस नंबर में सी ऑप्शन। बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन था। आप सभी लोगों का शायद उत्तर काफी सारे सही भी आ रहे हैं और कुछ के हैं जो उत्तर है वो गड़बड़ा भी रहे हैं। आने दीजिए उत्तर देखें। अट्ठाईस नंबर में आप, आप पहुंचे हैं, अट्ठाईस नंबर में, अट्ठाईस नंबर में आप पहुंचे हैं भाई। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर है वो क्वेश्चन आपके सारे दिमाग के द्वार खोलेगा दोस्तों, तो उस हिसाब से उत्तर देवें। सबसे पहले अगर बात करें नीचे से ऊपर की बात करें तो सबसे पहले देखो एडी है, कंधा है, उसके बाद में खोपड़ी है, गर्दन है, घुटना है, वक्ष है, जांग है, पेट है, मुख है और हाथ है। तो सबसे पहले नीचे से अगर शुरू करें तो सबसे पहले एडी आनी चाहिए, तो यहाँ एडी से तो शुरू हो नहीं रहा है, तो यानी कि ऊपर से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले खोपड़ी आती है क्या, या खोपड़ी से ऊपर कोई आता है क्या? नहीं भाई, सबसे पहले खोपड़ी आती है। तो सबसे पहले खोपड़ी, सबसे पहले खोपड़ी, तो सबसे पहले खोपड़ी कर दी। अब देखो यहाँ थोड़ा स्मार्ट स्मार्टनेस का देखते हैं, स्मार्टनेस दिखाते हैं, स्मार्टनेस दिखाते हैं ऑप्शन से। तो सबसे पहले खोपड़ी आ गई, फिर गर्दन आएगी या मुख आएगा? खोपड़ी आ गई, फिर गर्दन आएगी या मुख आएगा? तो दोस्तों मुख आएगा। तो बस यहीं पर ही अपना उत्तर आ चुका है बी ऑप्शन में। अब इसका सार भी देख लेते हैं। सबसे पहले खोपड़ी आ गई, फिर मुख आ गया, मुख के बाद में गर्दन आ गई, गर्दन के बाद कंधा आ गया, कंधे के बाद हाथ आ गए, हाथ के बाद में वक्ष आ गए, वक्ष के बाद में पेट आ गया, पेट के बाद में अपनी जांग आ गई, जांग के बाद घुटना आ गया, घुटने के बाद एडी आ गई। तो ये मामला सेट हो गया अपना, बैठ गया मामला पूरा का पूरा। चलिए उनतीस नंबर के बारे में अब थोड़ी स्पीड बढ़ाते हैं, थोड़ी स्पीड की आवश्यकता है और झटाझट उत्तर आने दीजिए। एक शहद बनने की प्रक्रिया आपसे पूछी गई है तो उसके बारे में अपनी राय प्रकट करिए। सबसे पहले शहद कहां से मक्खी बनाती है?
तो मक्खी है जो शहद कहां से लेती है? फूलों से। तो सबसे पहले फूल आएगा, सबसे पहले फूल आएगा, फूल पे जाकर के मक्खी बैठेगी, फूल पे शहद नहीं होगा, फूल पे जाकर के मक्खी बैठेगी, मक्खी शहद बनाएगी और फिर पीछे क्या बचेगा? मोम बचेगा। जो पीछे वो जाला बच जाता है वो क्या बचेगा? मोम बचेगा। तो मैं बी ऑप्शन यहाँ पर लगा सकता हूं सौ प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तीसवा क्वेश्चन आज का बेहद ही इंपॉर्टेंट। काटना, पहनना, सिलाई करना, नापना, चौक से निशान लगाना। भाई ये कपड़े के बनाने की एक प्रक्रिया के बारे में बात की गई है, तो देखते हैं आप कितने इंटेलिजेंट हो इसमें। सबसे पहले नाप चौक होगा या काटा जाएगा या निशान? सबसे पहले नापेंगे हम लोग। सबसे पहले क्या करेंगे? नापेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग? नापेंगे। नापने के बाद में निशान लगाएंगे। नापने के बाद में क्या करेंगे? निशान लगाएंगे। तो नापना हो गया, निशान लगाना हो गया। अब देखो स्मार्ट की बात करते हैं तो यहाँ एक नंबर है। नापने के बाद काटेंगे या सिलाई करेंगे? नापने के बाद काटेंगे या सिलाई करेंगे? बहुत ही प्यारा। सबसे पहले काटेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे? काटेंगे। फिर उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे? सिलाई करेंगे, फिर पहनेंगे। तो तीसरे का जो सही उत्तर आएगा वो क्या आएगा? ए ऑप्शन आएगा। ए ऑप्शन प्यारे दोस्तों तीसरे का बिल्कुल परफेक्ट जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आने दीजिए आंसर्स। सबसे पहले है सोना, आभूषण, अयस्क, खदान और प्रक्रिया। भाई सोना बनाना है आपको, सोना बनाना है तो सोना बनाने के लिए आप क्या क्या करोगे? आने दो उत्तर देखें। मैं वैसे आपके कमेंट भी दे नहीं देख पा रहा हूं, फिर भी देख रहा हूं, है ना। तो आने दीजिए उत्तर, आने दीजिए। देखें आदत पड़ी हुई है, वो बार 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 चेहरा वहीं जाता है, क्योंकि क्वेश्चन लगने के बाद में सीधा ही वहीं होता है मामला सेट। तो बताइए देखिए सबसे पहले आपको सोना कैसे प्राप्त करोगे? आने दीजिए उत्तर देखें, उत्तर आने दीजिए तपाक से। देखो सबसे पहले आप प्रक्रिया करोगे आभूषण, अयस्क और खदान। तो सबसे पहले खदान में जाओगे आप। सबसे पहले कहां जाओगे आप? खदान, खदान की तरफ गमन करोगे। खदान से आप अयस्क निकालोगे। खदान से क्या निकालोगे आप? अयस्क। अयस्क के बाद आप प्रक्रिया करोगे। अयस्क के बाद आप क्या करोगे? प्रक्रिया। प्रक्रिया के बाद आप सोना निकालोगे। आभूषण सीधा नहीं बनेगा। प्रक्रिया के बाद सोना निकालोगे, फिर जाकर के क्या बनेगा? आभूषण बनेगा। तो इकतीस में मेरा कौन सा उत्तर आएगा? बी ऑप्शन आएगा। चलिए बत्तीस नंबर के बारे में बात करते हैं। कागज है, पुस्तकालय है, लेखक है, पुस्तक है, कलम है। तो उत्तर आने दीजिए देखिए दोस्तों, फटाक से, फटाक से उत्तर आने दीजिए, तपाक से। तो देखो यहां पर सबसे पहले लेखक है जो क्या करेगा? कलम उठाएगा। या फिर शुरुआत अगर आप करो पुस्तकालय से तो पुस्तकालय, पुस्तक, लेखक, फिर उसके बाद में कलम और नहीं नहीं, सबसे पहले पुस्तक है जो पुस्तकालय में कैसे जाएगी तो उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले लेखक साहब हैं वो क्या उठाएंगे?
लेखक साहब है वो क्या उठाएंगे? कलम उठाएंगे, कलम उठाएंगे, बस यहीं पे काम हो गया। कलम उठा करके वो क्या करेंगे? कागज लेंगे, कागज से वो क्या बनाएंगे? पुस्तक। और पुस्तक कहाँ पहुंचेगी? पुस्तकालय में पहुंचेगी। अगर उल्टा देखते हैं तो पुस्तकालय, पुस्तक और उसके बाद में कागज, फिर कलम और फिर लेखक। पुस्तक को बनाने में कागज, कलम और लेखक की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले लेखक कलम उठाता है, कागज पे लिखता है, कागज किसका निर्माण करती है? पुस्तक का। फिर वो कहाँ जाती है? पुस्तकालय के अंदर जाती है। बत्तीस नंबर, चलिए तैतीस नंबर के बारे में बात करते हैं। बहुत ही अच्छा और प्यारा क्वेश्चन तैतीस नंबर, लाजवाब क्वेश्चन है। देखें झटाक से सबसे पहले कौन उत्तर बताता है। धातु है, प्रक्रिया है, कच्ची धातु है, शुद्ध करना है और मिश्र धातु है। तो सबसे पहले देखो धातु तो मिलती नहीं है, या धातु मिलती है, तैतीस नंबर का आने दीजिए उत्तर। सबसे पहले धातु नहीं मिलती, सबसे पहले कच्ची धातु मिलती है। सबसे पहले क्या मिलती है? कच्ची धातु। सबसे पहले क्या मिलती है? कच्ची धातु। बस उत्तर आ ही चुका है, कच्ची धातु। धा, कच्ची धातु के साथ प्रक्रिया करते हैं, शुद्ध करते हैं, शुद्ध करने के बाद में धातु मिलती है, फिर मिश्र धातु बनाते हैं हम लोग, है ना, फिर जाकर के हम लोग मिश्र धातु बनाते हैं। तो तैतीस नंबर में बी उत्तर हम ठोकेंगे, बहुत ही लाजवाब और उम्दा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। देखो बहुत प्यारा क्वेश्चन, अंगूर, अंगूर का बाग, मदिरा, शराब बनाना, आसवन करना, ये एक शराब बनाने की विधि है। तो शराब किससे बनती है? अंगूर से, ये आज हमें पता चल गया है। तो सबसे पहले अंगूर का बाग होगा, वहां से हम लोग क्या लेंगे? अंगूर लेंगे। वहां से हम लोग क्या लेंगे? अंगूर लेंगे। उसके बाद में बताइए, देखें सबसे पहले तो अंगूर का बाग होगा। अब थोड़ा सा आपको टेस्ट करते हैं, थोड़ा सा आपको टेस्ट करते हैं, देखें आने दीजिए उत्तर, थोड़ा सा आपको टेस्ट किया जाए। देखो सबसे पहले अंगूर का बाग, वहां से अंगूर लिए जाएंगे, फिर आप आसवन विधि के द्वारा शराब बनाओगे और फिर जाकर के आपको मदिरा प्राप्त होगी। तो सबसे पहले अंगूर वाला, तो देखो इसमें भी अंगूर का बाग इसमें है, इसमें भी है, इसमें भी है। फिर आप अंगूर प्राप्त करोगे तो ये तीनों में अंगूर प्राप्त करवा रहा है। फिर आप आसवन विधि का इस्तेमाल करोगे, आप सीधा ही चार नंबर पे नहीं जाओगे, आप आसवन विधि का भी इस्तेमाल करोगे, फिर आप शराब बनाओगे, फिर वो क्या बनेगी? मदिरा बनेगी, है ना। तो ए ऑप्शन ठोको इसके अंदर। चलिए पैंतीस नंबर के बारे में, ये एक प्रकार का खाना बनाने का तरीका हो गया भाई, आप खाना तो बनाते ही हैं तो तरीका भी बता दीजिए। तो देखिए <clears throat> सबसे पहले नुस्खा है, पकाना है, परोसना है, संगठक है और खाना है। तो ये सब बनाने से पहले सबसे पहले आपको नुस्खा आना जरूरी है। आप देखो संगठक तो सबसे पहले इस्तेमाल करोगे नहीं, आप पकाओगे नहीं, सबसे पहले आपको क्या आना चाहिए? नुस्खा आना चाहिए। नुस्खा के बाद में आपको संगठक आना चाहिए, कौन कौन सी सामग्री लगेगी, ठीक है। फिर आपको परोसना नहीं, परोसने से पहले पकाना पड़ेगा। परोसने से पहले क्या करना पड़ेगा? पकाना पड़ेगा। पकाने के बाद आप परोसोगे और फिर है जो आप खाना शुरू करोगे, है ना। तो यहाँ पर सी ऑप्शन लगेगा 35 में सी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। आगे वाला क्वेश्चन देखो, राष्ट्र, गांव, तालुक, जिला और राज्य। ये तो प्यारे दोस्तों आप तपाक से सभी उत्तर दे सकते हैं इसका, इसमें ज्यादा कोई समस्या है नहीं। सबसे छोटा इनके अंदर देखा जाए तो गांव होता है, गांव तालुका का निर्माण करता है। सबसे छोटा गांव, सबसे छोटा गांव गांव तालुके का निर्माण करता है, तालुका निर्माण करता है जिले का, जिला निर्माण करता है राज्य का, और राज्य निर्माण करता है राष्ट्र का। तो मैं सी ऑप्शन लगा रहा हूं इसमें भाई। देखो यहाँ पे सीधा सीधा ही पता चल गया, यहाँ पहले राष्ट्र का निर्माण हो रहा है फिर राज्य का, तो ये इस वजह से यहाँ ए ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। चलिए तो सैंतीस नंबर के बारे में बात करते हैं। चालीस क्वेश्चन बहुत सफिशियंट है मेरे हिसाब से। अनु अनुक्रमणिका आपने पुस्तक खरीदी होगी, पुस्तक खरीदते हैं तो उसके सबसे पहले अनुक्रमणिका नाम लिखा हुआ आता है, अनुक्रमणिका नाम लिखा हुआ आता है। तो सबसे पहले शीर्षक होगा, कोई भी किताब होगी उसका शीर्षक होगा, प्रस्तावना होगी या अध्याय होगा या विषय होगा या अनुक्रमणिका होगी। तो सबसे पहले किताब आप लोगे तो किताब के ऊपर टाइटल होगा कि भाई राजस्थान इतिहास की है या reasoning की है। तो सबसे पहले तो शीर्षक आएगा, सबसे पहले तो क्या आएगा, शीर्षक। तो सबसे पहले शीर्षक आएगा। अब देखो प्रस्तावना पहले आएगी या विषय सूची, तो सबसे पहले प्रस्तावना, सबसे पहले क्या आएगी, प्रस्तावना। प्रस्तावना के बाद में क्या आएगी, विषय सूची। विषय सूची के बाद में अध्याय, और अध्याय के बाद में क्या आएगा, अनुक्रमणिका। क्या बी उत्तर इसका सही है क्या, सैंतीस का? जल्दी बताओ, सैंतीस का बी उत्तर सही है क्या? अब यहाँ पर डी क्यों गलत है उसके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या लाया जा रहा है, शीर्षक, फिर उसके बाद में विषय सूची लाई जा रही है, नहीं जी। फिर उसके बाद में यहाँ पर प्रस्तावना लाई जा रही है, नहीं। फिर अनुक्रमणिका, नहीं जी। फिर अध्याय, नहीं। ये क्रम है जो अपना गलत क्रम होगा। बी ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर होगा। सबसे पहले क्या आएगा अपना शीर्षक किताब का, फिर उसके बाद में प्रस्तावना आएगी कि भाई किताब को लिखी क्यों गई। सबसे पहले आप कोई भी चीज पढ़ते हैं, अपने संविधान पढ़ते हैं, तो प्रस्तावना के बाद सीधा ही क्या आता है अपने पास, ये सॉरी शीर्षक के बाद प्रस्तावना आती है, फिर उसकी विशेष सूची देखी जाती है, फिर उसके अध्याय और फिर उसकी अनुक्रमणिकाएं होती है। तो ये क्रम हो गया। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन अड़तीस नंबर देखते हैं। सबसे पहले किस प्यारे साथी का करेक्ट उत्तर आता है अड़तीस का। तो देखो पचाना, पकाना, चबाना और निगलना और स्वाद लेना। तो सबसे पहले तो ये पचाना, चबाना, निगलना और स्वाद लेने से पहले खाने को पकाना पड़ेगा। खाने को क्या करना पड़ेगा, पकाना, चबाना नहीं पड़ेगा। सबसे पहले तो पकाओगे आप, पकाने के बाद आप स्वाद लोगे, स्वाद लोगे कैसा बना है, तो स्वाद तो लोगे ही लोगे डेफिनेटली। स्वाद लेने के बाद में आप चबाओगे या आप निगलोगे, तो चबाओगे पहले, पहले क्या करोगे आप चबाओगे। तो इसका बी ऑप्शन ठोक रहा हूं भाई मैं। आप चबाओगे, चबाने के बाद में आप निगलोगे और फिर आप क्या करोगे, उसे पचाओगे, है ना। तो इसका बी उत्तर लगा रहा हूं अड़तीस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने देखते हैं। सबसे पहले कौन सा प्यारा साथी इसकी डिमांड ले जाता है। प्लास्टर, पेंटिंग, नींव, दीवारें और छत, ये घर के बनने का निर्माण का कार्य है। तो सबसे पहले कौन सा साथी लगाता है? सबसे पहले घर को बनाने के लिए देखो प्लास्टर की आवश्यकता नहीं होती, नींव है पहले में, पांचवे में छत है, इधर भी नींव है। तो शुरुआत हम किससे करेंगे? नींव से। पहले नींव भरेंगे, पहले क्या भरेंगे? नींव भरेंगे। नींव के बाद हम दीवार खड़ी करेंगे। नींव के बाद हम क्या खड़ी करेंगे? दीवार। दीवार के बाद हम क्या छत खड़ी करेंगे या प्लास्टर करेंगे? तो दीवार के बाद भाई बोलो छत खड़ी करेंगे या प्लास्टर करेंगे? तो दीवार के बाद हम छत खड़ी करेंगे, पहले पहले छत होगी, छत के बाद उस पर प्लास्टर होगा, फिर उसके बाद में पेंटिंग होगी। तो डी ऑप्शन की तरफ जाएंगे। अब यहाँ पर ए क्यों गलत हो गया? ए इसलिए गलत हो गया, नींव भर दी, उसके बाद में दीवारें खड़ी कर दी, फिर प्लास्टर करवा रहे हैं, फिर पेंटिंग करवा रहे हैं, फिर छत पर जा रहे हैं। नहीं, घर बनाने के लिए सबसे पहले नींव, फिर दीवार और फिर छत, फिर उस पर प्लास्टर किया जाता है और फिर उसके बाद में उस पर पेंटिंग की जाती है। और ये आज का अंतिम क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, और ऐसा क्वेश्चन आपने बहुत बार देखा होगा। ये वजन के ऊपर भी आधारित हो सकता है, वजन के ऊपर भी। तो सबसे छोटा जो प्राणी होता है और सबसे बड़ा इसमें जो प्राणी है वो वेल है, और सबसे छोटा प्राणी है वेल है। तो वेल के बाद में देखो यहाँ पर किसको लिया है? मच्छर को लिया है। तो ये वाला तो वैसे ही गलत हो गया। तो छोटे से शुरुआत करते हैं। तो छोटे में पहले हाथी लिया, हाथी छोटा होगा नहीं, बिल्ली छोटी होती नहीं है। सबसे छोटा कौन होता है? मच्छर। मच्छर से बड़ी क्या होती है? बिल्ली। बिल्ली से बड़ा बाघ, बाघ से बड़ा हाथी और हाथी से बड़ी वेल। तो ये इसका हो गया सार्थक क्रम। तो ये बहुत ही अच्छा टॉपिक था दोस्तों, लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स के बारे में हमने देखा, पढ़ा और सारी चीजों को समझा। इसमें कई बार कई सारे कंफ्यूजन रहते हैं, शब्दों का तर्क, तर्क कैसे बिठाना है ये हमेशा कंफ्यूजन ही रहा है काफी समय से। तो इसी आशाओं के साथ में आज के सेशन को यहीं रोकते हैं, मिलते हैं जल्दी। बहुत बहुत धन्यवाद।